रसीद व अन्य घोटालों के आरोपों में नगर परिषद के वाइस चेयरमैन मामन चंद को आज सीजीएम कोर्ट में पेश किया गया है। यानी कि हम ये कह सकते हैं मामन चंद ने आज सरेंडर किया है और एसआईटी को फ़िलहाल सौंपा गया है। एसआईटी करीब 3:30 बजे तक पूछताछ करेगी, उसके बाद में वापस सीजीएम कोर्ट में पेश किया जाएगा। अगली कार्रवाई देखी जाएगी कि उनको रिमांड पर लिया जाएगा या पूछताछ के लिए अलग से बुलाया जाएगा। फिलहाल एसआईटी की टीम उनसे पूछताछ कर रही है। हम भिवानी के ये कोर्ट परिसर के ठीक सामने हैं। उनके परिजन आए हुए हैं, मामन चंद के परिजन आए हुए हैं। उनकी माता है, बहन है और एक चचेरा भाई भी है। उनसे हम बातचीत कराएंगे, आखिर वो क्या कहते हैं इस मामले को लेकर के, उनका क्या मानना है। और जो मामन चंद के खिलाफ कुछ लोग जिन्होंने शिकायत दर्ज करवाई हुई है, जिनके अगेंस्ट ये कार्रवाई चली हुई है, जिनके शिकायत पर ये कार्रवाई हुई है, सुशील वर्मा और राजेंद्र तंवर, उनको लेकर के इनके परिजन क्या कह रहे हैं वो आप सुनिए।
उमा देवी। मैं मामन चंद की मदर उमा देवी। आज मेरे लड़के ने, मामन चंद ने अपने आप को सरेंडर किया है, लेकिन उन्होंने पहले भी प्रदर्शन किया था कि मैं निर्दोष हूँ, लेकिन उसके बाद पता चला कि अंदर है ना, प्लेन पेपर पे साइन करवा रहे हैं, अननेसेसरी टॉर्चर कर रहे हैं, जिस वजह से बच्चा परेशान होके और यहाँ से चला गया। लेकिन वो अपनी कार्रवाई में लगा हुआ था और इसको सबका अधिकार है कि वो अपनी कानून लड़ाई लड़े। लेकिन आज तक जो कहने वाले हैं ना विपक्ष के जो भी हैं, सुशील वर्मा, मैं सुशील वर्मा को स्पेशल कहना चाहती हूँ, और राजेंद्र तंवर मेरे सामने आए दोनों, मैं उनको बताऊंगी असलियत क्या है। कोई बात नहीं, सच्चाई तो सामने आएगी, एक दिन सच्चाई जरूर आएगी।
ये फ्रॉड है, पॉलिटिकल साजिश है, क्योंकि आप आज तक अभी भिवानी शहर में मामन के अलावा कोई भी चेयरमैन का इतना प्रबल दावेदार नहीं था। उसको साजिश के साथ फंसाया गया है, इलेक्शन लड़ के ये सभी साजिश।
आज कोर्ट में मामन चंद दोषी को 251 नंबर एफआईआर में शामिल तफ्तीश के लिए उसने सरेंडर किया था। कोर्ट ने एसआईटी को बुला के उसे दोषी को एसआईटी को सौंपा है। 3 बजे के आसपास दोषी को वापस कोर्ट में पेश किया जाएगा शामिल जांच करके। फिर उसके बाद उसके रिमांड के लिए हम लोग लड़ाई लड़ेंगे, क्योंकि घोटाले बहुत हुए हैं, कई मुकदमे, अन्य मुकदमों में भी इसका नाम है। तो जल्द ही पुलिस प्रशासन भी अब एक्शन लेगा और हमारी भिवानी की जनता को न्याय जरूर मिलेगा।
मामन चंद ने सरेंडर किया आज, क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सरेंडर तो करना ही था क्योंकि कई सबूत सामने आ चुके हैं जहाँ पे वो आरोपी सिद्ध होता है, और ऊपर से पुलिस ने भी एक वो दबाव बना रखा था, क्योंकि पुलिस के ऊपर भी दबाव था। हंगर स्ट्राइक ख़त्म होने के बाद पुलिस ने भी एक 7 दिन का कमिटमेंट किया था कि अरेस्ट करेंगे मुख्य आरोपियों को, तो चारों तरफ से दबाव था, तो फिर सरेंडर तो करने के अलावा कोई चारा बचा नहीं था। दोनों कोर्टों में जो बेल एप्लीकेशन लगाई थी अग्रिम, खारिज हो गई थी।
रहा है जो आपके साथ अनशन पे बैठे हैं, उनकी भी एक है ना खबर वायरल हो रही है कि गलियों की जो रजिस्ट्री है वो उन्होंने फर्जी अपने नाम करा ली है, गलियों पे कब्जा कर रखा है। उस बारे में आपका जो संगठन है वो क्या करेगा?
अगर किसी ने भी कुछ भी किसी भी प्रकार का नाजायज़ काम कर रखा है, चाहे वो हमारा बराबर में बैठने वाला है, चाहे वो सामने बैठने वाला है, सबके लिए बराबर का स्टैंड है। अगर मान लीजिए इसमें ये साबित होता है कि कोई भी व्यक्ति किसी प्रकार के नाजायज़ काम में, नाजायज़ कब्जे में इन्वॉल्व है, तो सबके लिए वही स्टैंड है जो रण सिंह और मामन के लिए था। जो अब तक के कागज़ों से 70-72 दिन की कार्रवाई से जो बात सामने आई है कि मुख्य तो थे कड़ी यही दोनों, चेयरमैन और वाइस चेयरमैन, जिनके हाथ में सत्ता थी, जिनके हाथ में पेन था, जिनके हाथ में कलम की ताकत थी। बाकी तो इनके साथ लग के अपना फ़ायदा उठाने के मकसद से इनके साथ शामिल हुए थे, चाहे वो सखी कंगन पैलेस वाला हो, चाहे राजेश मेहता हो, या कोई इसका पीओ या कोई भी। हर किसी को लोभ आ जाता है कि जब ये पावर में है तो हम भी इनके साथ लग के नाजायज़ तरीकों से पैसे कमा लें। जब तक इनकी सह नहीं होती तो कोई भी ऐसा नहीं कर सकता था। तो जहाँ तक मुख्य आरोपियों की बात है तो ये तो दोनों अंदर आ गए। ये एक भिवानी पुलिस को एक तरह से यूँ कहने की बधाई की पात्र होनी चाहिए। भले कोर्ट में सरेंडर किया है, लेकिन जो पुलिस ने चारों तरफ से घेरेबंदी कर रखी थी उसकी वजह से ये कोर्ट में आज आया है। दूसरी बात, विनोद ललित यादव जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं, ये अब आ गए तो मुझे लगता है व्यक्तिगत तौर पर ऐसा फील होता है कि अब ये जो जितने भी बाहर घूम रहे हैं इन सबको भी सरेंडर करना पड़ेगा, या पुलिस इन तक ज़रूर से ज़रूर पहुँच जाएगी। और जब तक नहीं पहुँचेगी, आखिरी जो भी आखिरी कड़ी है उतनी ही मुस्तैदी से सारी लड़ाई लड़ी जाएगी।